हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ पंद्रह हज़ार के बजट में मिलने वाले बहुत ही ज़्यादा बढ़िया छः mobiles Realme, Redmi, Oppo, Samsung, Nokia की तरफ से। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इन सब में Comparison करके आपको बताऊंगा इन सब में क्या-क्या खूबियां हैं, क्या-क्या कमियां हैं और अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार का है तो आपको इन सब में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहले सैमसंग की तरफ से आने वाले सैमसंग Galaxy F22 के बारे में, जो बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च कर दिया सैमसंग ने साढ़े बारह हज़ार का। इसमें आपको साढ़े बारह हज़ार में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब इसकी पहली सबसे बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचज़ की सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। एच डी प्लस है, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। लगभग साढ़े छः इंच की डिस्प्ले है। तो दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिल जाती है, बिल्कुल बेस्ट डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको इस रेंज में, और नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है। तो यूज़ करने में काफ़ी स्मूथ लगता है ये। तो ये खूबी आपको इसके अंदर पहली सबसे बड़ी दी गई है। डिज़ाइन मिलता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, ब्लू कलर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है। लाइनिंग्स दी गई हैं, स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं बैक पैनल पे। बाकी दोस्तों वैसे लुक वाइज इसका डिज़ाइन नॉर्मल ही है। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है तेरह मेगापिक्सल का। इसकी दूसरी खूबी है कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों इसके अंदर बहुत बढ़िया मिल जाती है। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो नॉइस कैंसिलिंग माइक दिया गया है इसके अंदर। बैटरी मिल जाती है दोस्तों इसके अंदर छः हज़ार एम एच की, जो कि इसकी तीसरी सबसे बड़ी खूबी है। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है और एक दिन से ज़्यादा ही मिलता है। इसी के साथ दोस्तों चौथी बड़ी खूबी है इसका यूज़र इंटरफेस। चलाने में ये मोबाइल बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन you आई दिया गया है। मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर है इसके अंदर। नॉर्मल यूज़ में आपको दिक्कत नहीं होगी। तो डिस्प्ले, यूज़र इंटरफेस, कैमरा, इसी के साथ दोस्तों इसकी बैटरी, ये चार खूबियाँ इसमें बढ़िया हैं। अगर आपको सैमसंग पसंद है तो आप इसको ले सकते हैं अगर आपको चार खूबियाँ पसंद आई। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है नोकिया की तरफ से। अब दोस्तों अगर आपको नोकिया पे भरोसा है तो नोकिया का आपको मिल जाता है 5.4। इसकी कीमत है दोस्तों तेरह हज़ार। इसमें भी आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब इसके अंदर आपको सबसे पहली खूबी दी गई है इसका यूज़र इंटरफेस। इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड दिया गया है। एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस इसके अंदर आपको नहीं मिलती। काफ़ी क्लीन यूआई दिया गया है इसके अंदर आपको। तो दोस्तों इसके अंदर आपको ब्लोटवेयर नहीं मिलता। यूज़ करने में ये काफ़ी स्मूथ लगता है, काफ़ी क्लीन यूआई है इसका। और दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड के अपडेट्स भी काफ़ी ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है आईपीएस, एमोलेड तो नहीं दी गई सैमसंग की तरह, तो डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको नॉर्मल ही दी गई है। बाकी डिज़ाइन बढ़िया है पंच होल कैमरे वाला। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको दूसरी बड़ी खूबी मिल जाती है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है। ब्लैक और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन है जो बहुत अच्छा लगता है। लाइनिंग्स भी दी गई हैं। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा पाँच, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका सोलह मेगापिक्सल का।
कैमरे की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों रेट के हिसाब से इसके अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसकी तीसरी खूबी है, कैमरा इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। लेकिन सबसे बेस्ट मोबाइल है जो कैमरे को लेकर, वो हम अभी देखेंगे। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे है, इसमें भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे मिलता है कैमरे के नीचे। ऊपर से देखेंगे तो नॉइस कैंसिलिंग माइक दिया गया है इसके अंदर। बैटरी मिल जाती है चार हज़ार एम एच की, स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू प्रोसेसर है। दोस्तों बैटरी प्रोसेसर तो इसके अंदर आपको नॉर्मल ही दिया गया है। डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको नॉर्मल मिल जाती है। बाकी तीन खूबियाँ इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया दी गई हैं। अगर आपको नोकिया पे ही भरोसा है तो आप इसको ले सकते हैं दोस्तों तेरह हज़ार में। एक तो इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस बढ़िया दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको डिज़ाइन अच्छा मिल जाता है और तीसरा इसके अंदर आपको कैमरा बढ़िया दिया गया है। अगर आपको ये तीन खूबियाँ ही चाहिए, प्रोसेसर, डिस्प्ले की क्वालिटी, इसी के साथ बैटरी, ये चीज़ आपके लिए नॉर्मल चलेंगी, तो दोस्तों आप ये नोकिया का 5.4 ले सकते हैं तेरह हज़ार में। मुझे वैसे रेट के हिसाब से एवरेज ही लगा मोबाइल। F22 ज़्यादा पसंद आया कम कीमत में। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ जो कि है रियलमी का Narzo 30 4G। ये आपको मिलता है दोस्तों साढ़े बारह हज़ार का। ये भी अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। इसके अंदर भी आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब दोस्तों इसके अंदर जो आपको खूबियाँ मिलती हैं उनमें सबसे पहले इसका प्रोसेसर है। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर दिया गया है। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस के लिए मोबाइल बहुत ज़्यादा बढ़िया है साढ़े बारह हज़ार में। गेमिंग वगैरह आपको ज़्यादा करनी है तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। प्रोसेसर इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है। डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है साढ़े छः इंच की I P S display. दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले तो आपको सैमसंग के अंदर ही दी गई है इस रेट में, तो डिस्प्ले को लेकर ये भी नॉर्मल है नोकिया की तरह। बाकी इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है सैमसंग की तरह, तो यूज़ करने में ये भी स्मूथ लगता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको दूसरी खूबी दी गई है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज आप देख सकते हैं इसका सिल्वर कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एरो शेप में डिज़ाइन दिए गए हैं कैमरे के नीचे से, जो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मूव होते हैं जब आप इसको मूव करते हैं। इसके अलावा दोस्तों पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको इसके अंदर रेट के हिसाब से नॉर्मल मिलती है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो सिम की ट्रे दी गई है, इसके अंदर भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट दिया गया है, फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, लेकिन चार्जर काफ़ी ज़्यादा फास्ट दिया गया है तीस वॉट का। इसके साथ आपको चार्जर बहुत ज़्यादा फास्ट मिल जाता है। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं Realme Narzo 30 4G के अंदर साढ़े बारह हज़ार में। तो तीन खूबी ऐसी हैं जिसमें बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। अगर आपके लिए तीन चीज़ें मैटर करती हैं तो साढ़े बारह हज़ार में आप इसी को खरीदिएगा नार्जो 30। एक तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन बढ़िया मिलता है, दूसरा सबसे बड़ी खूबी ये है इसके अंदर दोस्तों परफॉर्मेंस बहुत अच्छी मिलती है रेट के हिसाब से, जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर दिया गया है, और तीसरा इसके साथ आपको चार्जर बहुत बढ़िया मिल जाता है। बाकी डिस्प्ले, कैमरा और इसी के साथ दोस्तों इसका यूज़र इंटरफेस, ये खूबी इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती हैं। अगर आपको इसकी तीन खूबी आपकी ज़रूरत की लगती हैं तो आप इसको ले सकते हैं।
अगला मोबाइल है दोस्तों रेडमी का Note 10T, ये भी इसी वीक के अंदर लॉन्च हुआ है रेडमी की तरफ से चौदह हज़ार का, फोर्टीन थाउजेंड इसका प्राइस है। इसके अंदर भी आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब दोस्तों इसके अंदर आपको सबसे पहली खूबी मिलती है जो कि है इसका फाइव जी होना। ये मोबाइल फाइव जी है, इसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट दिया गया है। इससे पहले हमने जितने भी मोबाइल्स देखे दोस्तों वो सारे आपको फोर जी ही मिलते हैं। तो पहली खूबी इसके अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट दिया गया है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है साढ़े छः इंच की, इसके अंदर भी आपको I P S C display दी गई है। एमोलेड डिस्प्ले अभी तक सैमसंग में ही दी गई है जितने भी मोबाइल्स हमने देखे। और दोस्तों इसके अंदर भी आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो यूज़ करने में ये भी स्मूथ लगता है। डिस्प्ले का साइज़ भी अच्छा है, डिज़ाइन भी बढ़िया है। बाकी क्वालिटी मुझे रेट के हिसाब से नॉर्मल ही लगी। अगर इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले होती तो बहुत बढ़िया रहता। इसके अंदर आपको दोस्तों दूसरी खूबी मिलती है इसका डिज़ाइन ब्लू कलर आप देख सकते हैं, इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है। साइडों से कर्व डिज़ाइन है, ग्रिप करने में काफ़ी अच्छा लगता है और मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, तो क्वालिटी भी बढ़िया है। और दोस्तों लुक वाइज भी डिज़ाइन इसका अच्छा है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों रेट के हिसाब से मुझे इसकी नॉर्मल ही लगी। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो इसमें आपको सिम की ट्रे ऐसी दी गई है जिसके अंदर या तो आप दो सिम कार्ड लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ नहीं लगा सकते, ये इसके अंदर कमी है। बाकी सब में खूबी मिल जाती है ये वाली, लेकिन इसके अंदर नहीं दी गई। नीचे की साइड से आप देखेंगे टाइप सी पोर्ट दिया गया है, फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है पावर के बटन के अंदर बाकी सभी मोबाइल्स की तरह, लेकिन इसमें आपको ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और I R blaster भी दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, अट्ठारह वाट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है इसके अंदर आपको। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको तीसरी सबसे बड़ी खूबी दी गई है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर दिया गया है। तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो दोस्तों प्रोसेसर के लिए ये भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। गेमिंग वगैरह आपको ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो दोस्तों इसके अंदर आपको एक तो फाइव जी, दूसरा बढ़िया डिज़ाइन और तीसरा इसकी परफॉर्मेंस। अगर आपको इसकी तीन खूबियाँ पसंद आई तो आप इसको ले सकते हैं चौदह हज़ार में। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ जो कि है ओप्पो की तरफ से, ओप्पो का A53s 5G। दोस्तों इसके अंदर आपको जो खूबियाँ मिलती हैं वो काफ़ी एवरेज ही हैं, क्योंकि इसका रेट सबसे ज़्यादा है सोलह हज़ार इन सब में। इसके अंदर आपको सोलह हज़ार में दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। अब इसके अंदर आपको दोस्तों जो खूबियाँ दी गई हैं जो बाकी सब में कम रेट में भी हैं, वो पहली तो ये है इसके अंदर आपको I P S C display दी गई है। सबसे ज़्यादा इसका रेट है, लेकिन इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं दी गई जो सैमसंग के अंदर आपको सबसे कम कीमत में मिल जाती है। तो इसके अंदर आपको I P S C display दी गई है। डिस्प्ले की क्वालिटी रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको एवरेज ही मिलती है। बाकी इसकी पहली खूबी ये है, ये मोबाइल भी फाइव जी है रेडमी के Note 10T 5G की तरह। इसके अंदर भी आपको फाइव जी की खूबी मिल जाती है।
और इसके अंदर भी आपको नोट टेन टी वाला प्रोसेसर दिया गया है, मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर। तो परफॉर्मेंस को लेकर ये भी बढ़िया है। और तीसरी खूबी इसके अंदर आपको डिज़ाइन अच्छा दिया गया है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। लुक वाइज इसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों आप देख सकते हैं वैसे इसके अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन दिया गया है, तो आप बिना कवर के यूज़ मत करिएगा। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला तेरह मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे रेट के हिसाब से इसकी नॉर्मल ही लगी। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है इसमें, जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको दी गई है। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। साइडों से बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। बैटरी मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की नॉर्मल, बाकी सभी मोबाइल्स की तरह। तो दोस्तों लगभग देखा जाए तो सारी ही खूबियाँ इसके अंदर आपको एवरेज दी गई हैं। जो खूबी इसके अंदर तीन बढ़िया हैं, एक तो डिज़ाइन, दूसरा इसका प्रोसेसर और तीसरा फाइव जी होना, ये आपको कम कीमत में Note ten T five G के अंदर भी मिल जाती हैं। तो रेट के हिसाब से ये स्मार्टफोन मुझे सबसे ज़्यादा एवरेज लगा इन सारे मोबाइल्स में। हालांकि इसकी कीमत पंद्रह हज़ार से और ज़्यादा ही है, लेकिन दोस्तों अगर आपको ये स्मार्टफोन पसंद है सोलह हज़ार में, तो मैं आपसे कहूँगा आप कोई और सा स्मार्टफोन देख लीजिएगा, इससे कम कीमत में जो आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। इस वजह से इस वीडियो में मैंने इसको इंक्लूड किया है, तो मुझे रेट के हिसाब से ये एवरेज ही लगा। चलिए बढ़ते हैं लास्ट मोबाइल की तरफ, जो कि है रियलमी की तरफ से Realme 8। ये दोस्तों फोर जी वाला Realme 8 है, एक फाइव जी भी आता है, लेकिन ये फोर जी है। इसकी कीमत है दोस्तों पंद्रह हज़ार। इसमें आपको दोस्तों खूबियाँ रेट के हिसाब से सबसे ज़्यादा बढ़िया दी गई हैं, ये सबसे बेस्ट है। इसके अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज, तो स्टोरेज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। दूसरी बड़ी खूबी इसके अंदर आपको दी गई है इसकी डिस्प्ले, सैमसंग के बाद इसी के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है इसके अंदर आपको, ये खूबी भी इसमें सबसे ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो भी आप देख सकते हैं, इसके अंदर आपको सैमसंग की तरह बहुत ज़्यादा बढ़िया दी गई हैं। एक तो सैमसंग, दूसरा Realme 8, ये दो मोबाइल सबसे बेस्ट हैं सबसे अच्छी डिस्प्ले के लिए। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको तीसरी खूबी मिल जाती है इसका डिज़ाइन। लुक वाइज इसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है, देखने में इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप देख सकते हैं। रेनबो कलर्स के इफेक्ट भी दिए गए हैं राइट साइड पर, डेयर टू लीप लिखा हुआ है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं जो कि इसकी चौथी खूबी है। इसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो सिम की ट्रे दी गई है इसमें भी इस तरफ, इसके अंदर भी दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको दिया गया है। दोस्तों ये कमी आपको सिर्फ रेडमी के नोट टेन टी में मिलती है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते, बाकी सब में तो ये खूबी है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, तीस वॉट के फास्ट चार्जर के साथ। तो दोस्तों चार्जर भी बढ़िया है, बैटरी भी बढ़िया है। और दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिल जाता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव।
हैवी यूज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो लगभग सारी ही खूबियाँ इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दी गई हैं। एक तो डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, दूसरा स्टोरेज अच्छी है, तीसरा इसके अंदर आपको डिज़ाइन बढ़िया मिल जाता है, चौथा इसके अंदर आपको कैमरा अच्छा दिया गया है और पांचवा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है काफ़ी बढ़िया चार्जर के साथ। और छठी खूबी दोस्तों ये भी है, प्रोसेसर बहुत अच्छा है, बस ये फाइव जी नहीं है और डिस्प्ले में नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया। बाकी सारी खूबियाँ बेस्ट है इसके अंदर। इन छः स्मार्टफोन्स में फिर भी मुझे दोस्तों ये चार बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे। अगर आपको डिस्प्ले, बैटरी और यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा चाहिए तो आप सबसे कम कीमत में सैमसंग ले लीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको ओवरऑल हर चीज़ में सबसे बेस्ट स्मार्टफोन लेना है तो Realme 8 आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको फाइव जी मोबाइल लेना है, परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप Note 10T 5G ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कम रेट में परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो नार्जो 30 आप ले सकते हैं साढ़े बारह हज़ार में। ये चारों मोबाइल्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए, सबसे बेस्ट लगा फिर भी Realme 8 और Galaxy F22। आप बताइएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके आपको इन सब में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।